अवने एक काम करो गाड़ी को रीवर्स गेर में लगाओ अपनी बेटा हम सिखा देते हैं तुम्हें गाड़ी चलाना रमेश को तो वैसे भी ठीक से नहीं आता है काका आप साइकल चलाना तो ठीक से जानते नहीं है गाड़ी क्या चलाएंगे हाँ काका आप ही सिखा दी थी तो अच्छा है ये तो सारा दिन फोन पे लगे रहते मेरी दरब ध्यान भी नहीं देते अच्छा एक काम करो गाड़ी को रीवर्स गेर मेलो हाँ हलो अवनी ये तुमने क्या कर दिया हाँ पद्बू कहां से आरे इसके अंदा लाश कहां से आगड़ी तुमने से बद्बू भी कितने ही आ रही है एबगवान इन उनों ते लाश देख ली इसमोर्ते का बेस तो एक दूम अच्छे से बनाए गया है कोई लापरवाई की गई है सलगता तो नहीं अगर इस मौर्ती में उसको रखा क्यों होगा और वो भी ऐसे चहल पैल वाली कॉल्नी के बीच में रखी गई मौर्ती और भी ऐसे कॉल्नी के बीचों बीच जाप इतनी चहल पैल सर, सर कॉलनी के लोग काफी घपराय हुआ है किसी को नहीं बता है लाज किसके और सर, इस कॉलनी से कोई गायब भी नहीं हुआ है चल, देखते हैं आप लोग प्लीज इन बच्चों को अंदर घर बेज दीजेगा ये सब देखना सुनना इनके लिए अच्छानी क्लीज बच्चों, घर जाके खेलो, जाओ मा, आजो वाकी मूर्ती में क्या था और उससे इतनी बद्बू क्यों आ रहे थी घर आके बताती हूँ बच्चों मूमी की बाद सुनना चाहिए, जाओ, घर के अंदर जाओ आपके बच्चे ने कहा है कि ये मूर्ती और दादा जी की है जी, मेरे पिता जी की मूर्ती थी सुमित प्रकाश नाम धाउंका उनकी मूर्ती क्यों बनवाई थी मेरे पते एक एंजिनियर और साइंटिस्ट थे सुखे इलाकों के लिए उन्होंने एक नई सिंचाई पद्धती का अविशकार किया था इसी से खुश होकर गवर्में ने उन्हें ये जमीन दान में दी थी और सुमिच जी एतने महान थे कि उन्हें ने वो जमीन कॉलनी को दान कर दी थी और हमने उसी जमीन पर ये बच्चों के लिए ये पार्क बनवा दिया इसलिए हमने उनके सम्मान में इस पार्क में उनकी मूर्ती लगवाई तो यह ऐसा लगता है कि किसी ने हाल में इस लाश को मूर्ती में चिपाया है कुछ महीनों पहले आप लोग बता सकते हैं कि मूर्ती यहां कब लगाई गई थी क्योंकि शायद लाश को उसी वाट अंदर रखा गया था यह क्या कह रहे है सो ऐसा हो इनी सकता सुमिज जी जिस साल गुजर गए उसी साल यह मूर्ती वहां लगवाई गई थी कम से कम 49 साल हो गए 49 साल पहले? तो यह हो सकता है कि जब हाल खिलाल में मूर्ती पदली गई हो या पिर इसके मरमत की गई हो तब यह लाश इसमें डाल दी गई हो जी नहीं, जबसे यह मूर्ती लगवाई गई है तबसे ना इसकी मरमत हुई है और ना इसे पदला गया है है से कैसे हो सकता है कुछ महीनों पहले मरे उविए आदमी की लाश इसमें पुरानी मूर्ती के बिढ़ कैसे हो सकता है पर आप लोगों को पता निए चला है पुरभी, जर आप वाच्मेन से पता करें सर सर इस कॉलोनी में करीब दोसो फैमिली ज रहती है अगर किसीने रात को पुतला बदला होता किसीने तो देखा होता लेकिन यहां तो किसीने कुछ देखा ही नहीं सर यहां पर दो वाच्मेने, एक दिन में ड्यूटी करता है और एक रात में और दोनों का ही क्याना कि किसीने भी मरमत का काम होते हुए नहीं देखा अगर कोई काम हुआ नहीं है तो पर यह लाश मुर्दी के अंदर आई कैसे है सचिन, 49 साल पहले ब्रॉंज की मुर्दी खड़ी की गई हुए तब सले के राज तक, ना किसीने उसके मरमत की, ना उस मुर्दी को बदल दिया हाँ सर, 1976 की बात है हाँ, और आज उस ब्रॉंज के पुदले के अंदर मिलती है एक लाश और कॉल्णी के 40 लोग कहते हैं, कि उन्होंने कुछ देखा तक नहीं कैसे हो सकता है, मुर्दी के अंदर लाश दोई तरीके आते ही मेरे दिमाग में एक, या तो पुरानी मुर्दी के अंदर लाश रखी या फिर नई मुर्दी बनाकर उसके अंदर लाश डालकर उस नई मुर्दी को पुरानी मुर्दी के जगे रखी गई और असर लेकिन ब्रॉंज की नई मुर्दी बनाने के लिए तो कई दोर से गज़रना पड़ा हो पहले तो उसने Plaster of Paris का धाचा तयार किया होगा, फिर उस धाचे से उसने नया साचा तयार किया होगा, और फिर कम से कम 1200 डिगरी Celsius पे उसने उस ब्रॉंज को पिगला कर उसमें डाला होगा, और फिर उसके टुकडे किये होंगे, तुकडो को फिर विल्लिंग करके जोडा गया होगा, फिर मूर्ती तयार होगी तो उसे खडा कर दिया गया होगा, ये कुछ चुटके वर में थोड़ी होता है, बहुत टाइम लगा होगा, बहुत टाइम लगा होगा, और सर लाश को मूर्ती में रखा गया होगा, मूर्ती को कॉलनी में लाया गया होगा, और फिर पुर करने के लिए क्रेन लाया गया होगा इतना सब अगर हुआ है फिर भी कॉली के लोग के थे कि उन्हें कुछ शुमालून नहीं ऐसा कुछ हुआ ही नहीं सर, सर फिर तो पहला वाला तरीका इस्तमाल किया गया होगा सर बोडी को कॉलिनी में लाया गया होगा और फिर मुर्ती में रख दिया गया हो पंकाश मुर्ती को लेटाया गया होगा उसके बाद उसके अंदर लाश को रखा गया होगा और फिर उसे खड़ाभी किया होगा कैसे हो सकता है कैसे हो सकता ही? सर इतना अजीब तरीका लाश को ठिकाने लगाने का खोनी को यह सब परने के जरूरत क्या थे? वही तो इतनी तकलीफ क्यों? लाश को ब्रॉण्ज की मुर्टि के अंदर ही क्यों? कोई न कोई वजय तो जरूर होगी पर है कौन ये है कौन ये लाश है किसकी कैसे मराए मरा या मारा गया इस आदमी के मुझे पर ताले साल है और इसकी मुझे सर पर लगी चोट किया जाए अरे सर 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 हिंदी में बोलेंगे तो मुझे भी समझ में आएगा क्या बोल रहे हैं इस आदमी की उमर 25 साल है और इसकी मौत इसके सर पर लगी चोट की वज़े से हुई है ये हुई ना मैं थैंक ये और और कुछ और बता सकते हैं कोई जादू है जो चुट की बजाओंगा हो जाएगा अरे कोई जादू है जो चुट की बजाओंगा सब कुछ हो जाएगा अन तक वरता चुट की बजाओंगा ये आदमी गाया बजाएगा क्या बोले क्या बोले तुम मैं कह रहा था सारूंके साभ आप चुटकी बजा दे तो केस सॉल हो जाएगा, कितना किया है, ये तो कुछ भी नहीं है आलेकिन अभी मेरा चुटकी बजाने का मून नहीं ठीक है तो मैं उधर बजा लेता हूँ चुटकी केदर चले जाते हैं? वाँ देखिया, तारीका जी कुछ मिला आईडी वाइडी आपको? ना ना आईडी ना वालेट कुछ ने और ये कपडो की हालत देखो आई साव, बजगी चुटकी लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता सकती हूँ अरे वाँ अब बज़ी चुटकी मुझे मालम तारीका जी आप मुझे कभी निराश नहीं करेंगे बताईए मैं आपको ये बता सकती हूँ कि ये लाश कितने समय तक उस मूर्ती में थी अच्छा? कितने समय से? ये लाश ब्रॉन्स की मूर्ती में बंत थी वातावरण के प्रभाव में आए पेना कुछ टेस के बाद ये बता चला है कि दो महिने से ये लाश उस मूर्ती में बन थी ओ, मतलब इस आद्मिय का खुन दो महने पहले हुआ है लगता तो ऐसा ही है लेकिन सर, किसी ने इस लाश को देखा किसी ने उस मूर्ती में रखते हुए बोलोनी वाले बता रहे थे कि मूर्ती उन्तालिस साल पुरानी है ज़र साब आप ये बता सकते हैं ये मूर्ती नहीं है या पुरानी है ये मूर्ती उन्तालिस साल पुरानी नहीं है नहीं है ओ, मतलब इस मूर्ती को वाँ पे ट्रक में लाया गया होगा उसी ने ट्रक को देखा कैसे नहीं मुझे नहीं पता तालोंके साब, किसी ने उस क्रेन को कैसे नहीं देखा, जिसके जरीए उस मुर्ति को अपनी जग़ पे रखा गया? मुझे नहीं पता तालोंके साब, उस मुर्ति में वेल्डिंग कब और कैसे की गई? मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता जिए कर अब सर मुझे लगता है लाश की गंद की वज़े से सालूम के साप का दिमाग खराब हो गया है क्या बूल रहा है देखो मुझे परिशान मत करो मुझे इस लाश का चेरा भी बना रहा है सर आपसे कोई सवाल नहीं करेंगा आप चेरा बनाईए चलो एक बात तो यह पता चल गए कि मूर्ती नहीं है और किसी ने उसमें लाश रखी है कैसे और कब का पता बात में लगाएंगे पहले यह पता लगाना है कि यह नही मूर्ती बनाई किसने किो कि पता है जए आपसे कोई वेरा कि कि आपसे अपसे वेरा वेरा आपसे वेरा झाल झाल दुकान में तो कोई ने दिख रहे हैं वाव एक खुबसूरत लड़की मेरे दुकान पर? CID से हो मैं तो क्या हुआ? लगता है तुमारा दिमाग ठीकाने पर नहीं है, Mr. Kumar क्या? कुमार? मैं किसी कुमार सुमार को नहीं जान तो अरना मैं कुमार सुमार हूँ तुम निश्रत कुमार नहीं है? जिसकी दुकान है ओ इस दुकान के पहले वाले मालिक निश्रत कुमार उनकी बात करे है न? पहले बाला मालिक? हाँ अब निश्द कुमार का दो महीने प्पोन हो जया हलो, अभी जी सर्थ तारिका बन गया ना चेहरा तो इनों ने ये दुकान निश्द कुमार से खरीदी लिए और दो महीने प्पोन हो गया दो महीने पहले की वो लाश थी ना जो उस मुर्ती में से मिली हाँ सर, लाश हाँ लाश अब ये बताईए कि निश्द कुमार के बारे में और क्या जानते हैं सर मुझे ज्यादा पता नहीं उनकी माली हालत भी ठीक नहीं थी चोरो ने उनका अगला काट दिया था शायद में यहां होती तो उतको पचा सकती ती सर हम आपकी तकलिफ समझ सकते हैं अर्शना जी पर क्या बता सकते हैं कि क्या-क्या चोरी हुआ था कुछ नहीं चुराने के लिए हाई ही क्या गर में कुछ नहीं था और आप भी नहीं है आपके पती जो मूर्थिया बनाते थे वो किन के लिए बनाते थे मेरा मतलब है उनकी क्लाइंस कौन-कौन थे मुझे पता दे लेकिन उनकी सारी चीजे वो अलमारी में रखते थे हम वो अलमारी देख सकते हैं? जी अलमारी देख लो जरब अर्चना जी ऐसा भी हो सकता है कि यह जोरी का मामला ना हो मैं समझ रहे सर कुछ निशित जी का कोई कोई दुश्मन भी था जो उनकी जान लेना चाहता हो सल मामूली साज चिल्पकर उनका दुश्मन कौन हो सकता है सर आफर इस फाइल में मुर्तियों की बहुत सारी न्यूसपेपर कटी गए सर वो जो सारी मुर्ति बनाते थे ना उसका सारा रेकॉर्ड इसी फाइल में रखते थे और सर यह देखे तो यह मामूला है सुमित जी की मुर्ति भी इनों ने बनाई थे 1976 में अर्चना जी मुर्ति बनाने वाले अक्सर अपनी बनाईवी मुर्तियों का एक ढाचा अपने बास रखते हैं कि अगर मुर्ति तूट फुट जाए तो दुबारा बना सके निशिद जी भी ऐसा करते थे क्या हां हां उसके वो सारे ढाचे पिछले बाजू रखते थे आप हम वो जगह देखना चाहेंगे सर आप सब देख रहें ना यह उनके पूरी जिन्दगी की कारिगरी आई उनने जितनी भी मुर्तिया बनाई थी उन सबका एक-एक जाचा यहाँ है वो वाला नहीं देख रहे हैं कौन सा वाला? वो माँ सुमित जी की जो मुर्ति करना चाहें वो वो उस तरफ होना चाहिए आप क्या देख रहे हैं? हम् हम् इमेटी देख रहे हो यहाँ पे कोई ढाचा था जो अब नहीं है हर्षणा जी हाँ वो सुमित कुमार जी की मुर्ति का ढाचा यहीं पे था? हाँ, यहीं था ले गए सार आपका मतलब ओन चोरोस थे नूही? वह सुमित कुमार जी की मूर्ती का धाचा चोर चुरा के ले गए इशी जी का खुण इस धाचे की बजय से हुआ है लेकिन सर्फ, सुमित जी की मूर्ती का धाचा चुरा के चोर क्या करेंगे? उस धाचे की मदद से सुमित जी के नई मूर्ती बनाई गई और उस लाश को उसमें डाल दिया गया लेकिन सर हमें कैसे पता चलेगा वा लाश किस की साडू के साब लगे है ना लाश के चेरा बनाने में एक पार चेरा बन जाया है सारी कहानी सामने आ जाएगी अटो उस अबन गया चर? यह देखो बस यह है वो मरा हुआ हादरी यह कैसे हो सकता है? टोग सब यह क्या मजाग है? अबजित यह क्या मजाग नहीं कर रहा हूँ यही है उस आदमी का चेरा है साही दिखता हूँ मैं जनता था मुझे बिल्कुल बता था यह कुछ ऐसा करेंगे जिसे सारा केस उलट जा ते क्या मात कर रहा हूँ यह तुम मैंसा क्यों करूँ गा ही? क्या हो गया तुमे? अबजित यह क्या कह रहे हो तुम यह यह उसी आदमी का चेरा है सर मजाग क्यों करेंगे? क्योंकि डॉक्टर साब ने दो चेरा बनाया है वो मूर्ती का चेरा है सुमिघ जी का चेरा है जो उन्तालित साल पहले मर चुके है इस चेरा में बढ़ की सिपे सिप मुश लगाना बाकि है भात कर रो यह आप बताये है आपने बनाया है चेरा मैंने तो वही बनाया है जो मुझे खोपड़ी नहीं मताया मैंनने तो मूर्टी नहीं हैए-चो आप देख लीजिए? यह! यह मूर्टी है यह ध्युत हुआ को जह नहीं मताया मैंमो सकता है? शर यह आदमी zig appeal Megan 49 और था मर चुकर है I'm Sir Boss. मुझे चुटी चाहिए. वगवाप देखो, Sir. जले, हम यह पता लगाने की कोशिश कर्रेही थी कि लाश को मुर्ति में रखा कैसे कए है? अब हमें यह पता लगाना है कि सुमित जी की लाश शुमित जी की मुर्ति में आई कैसे? और क्यों? सर कुछ पता चला उस लाश के बारे में लेगे उसी के बारे में हम लोग बच्चों हमें आपके नानी और ममी से कुछ ज़रूरी बात करने और बातें ऐसे हैं जो आप लोगों को नहीं सुननी चाहिए तो आप लोग प्लीज अंदर चाहिए क्यों? हम क्यों नहीं चुन सत्ते? यह बड़ों की बाते हैं बच्चों का कोई काम नहीं हमें पता है हमारे आजोबा की मुर्ती में से लाश मिली है ना? आप उसी के बारे हैं बात करने आये हो ना? अहां और कुछ जरूरी बाते हैं आप लोग अच्छे बच्चे हो ना? हो ना? प्लीज अन्वर जाओ सर बताए ना क्या पता चला आप लोगों को? एक्चली इस केस की जाँच को लेके हम थोड़ी उलजन में है और हमें लगता है कि आप सुल जा सकते हैं इस उलजन को कैसे उलजन? और मैं कैसे सुल जा सकती हूँ? दरसल ये सब हमारे परिवार वाले जैसे ही हैं जब से शादी करके आई हूँ इसी कॉलोनी में रह रही हूँ ये लोग सब कुछ चानते हैं आपको जो कुछ भी कहना है इनके सामने कह सकते हैं ठीक है? आपके पती सुमित जी को गुजरे वे करीब उन्तालिस साल हो गया है न? लेकिन सुमित जी की मूर्ती में से हमें जो लाश मिली है वो वो सुमित जी की है ये कैसे हो सकता? ऐसा ही हुआ है ये दिखे इतने यकिन के साथ आप ये कैसे कह सकते हैं हाँ हाँ ये हो ये नहीं सकता जरूर कुछ भूल हुई है आप लोगों से कोई भूल नहीं ये एक साइन्टिफिक मेथड जिसमें लाश की खुपड़ी का चेहरा बनाएगा और ये ही चेहरा बनाएगा सुमिध जी का लेकिन मेरे पिताजी की लाश कैसे आ सकती है? ये मुम्किन नहीं है वही तो लाश की उमर करीब 45 साल की है आपके पिताजी जिन्दा होते तो 80 साल के उपर के होते अब बात ये है कि 80 साल का आदमी 45 साल का कैसे होगा ये मैं कैसे जान सकती हूँ अब आपको नहीं बता तो हमें कैसे बता होगा चेहरा तो बिल्कुल आपके पती कही है सर, उनकी मौत के बाद उनका अंतिम संसकार मैंने ही किया था अगर किसी ने लाश बदल दी हो या कहिए किसी तरह वो जिन्दा भी होते तो वे 80 साल का इंसान 45 साल का हो ये नहीं सकता वही तो यही बात हमें परशान कर रही है अच्छा आपके परिवार में कोई कोई ऐसा आदमी था जो जो बिल्कुल सुमिच जी से मिलता जुलता हो नहीं जब से मैं उने जानती हूँ क्या जब से मेरी शादी हुई है मैंने तो आजा किसी को नहीं दिखा जो उनकी तरह दिख रहा हो जो कि उस मरे हुए आदमी का चेहरा भू बहू आपके पती से मिलता जुलता है और उन दोनों में कोई संबन है या नहीं ये जानने के लिए मालती जी हमें आपकी थोड़ी मदद चेह कैसी मदद? अगर आपको बुरा ना लगे तो हमें आपका टेने उस मरे हुए आदमी से मिला के देखना होगा यही एक तरीका है सच्चा ही को जानने का छीक है मैं तैयार हूँ यूकि हम भी इस सवाल का जवाब चाहते हैं तो भी तैंक यू हम पिर मिलेंगे पर तब जब आपके साथ मिलेंगे आता रिकरजी, डिने रपोर्टागी पार्शल मैचर क्या? पार्शल मैचर? देखा, इसका मतलब सालू के गलत नहीं था बस यह आदमी सुमित के परिवार काई अगर यह सुमित का रिष्टेदार है तो किसी ने इसे पहचाना किसे नहीं कोई तो होगा जिसे पहचानता यह बड़ी चौकाने वाली बात है आपने तो इसका चेरा बनाया था उसकी फोटो अमने अखबार में बेजी लेकिन ऐसा कोई भी आदमी सामने नहीं आया जो इसे पहचानता हूँ अगर यह इसी शहर में था तो किसी ने तो इसे देखा होगा कोई तो होगा इसके पहचान वाला हम तारिकाजी आप तो जीनियस हैं ऐसे क्या कह दिया मैंने केस सॉल कर दिया हो सकता है यह आदमी इस देश का होई ना हो सकता है कि मरने से कुछ समय पहले इस देश में आया हो इसलिए किसी ने इसे पहचाना नहीं हाँ पिछले दो-तीन महीने की इमिग्रेशन रिपोर्ट्स चेक करने होंगे हमें आज के अखबार में मैंने अपना राशी फल देखा जानते हो कह लिखा तो उसमें क्या था सर बहुत जल्द नोकरी में बदलाओ होगा इसका मतलब जानते हो हाँ सर यह तो बहुत दुक्की बात है आपका डिमोशन होने वाला है आपकी पोस्तों मेरे से भी नीचे होने वाली है एह क्या कुलता है अरी इसका मतलब है मेरा बहुत जल्द प्रमोशन होने वाला है हाँ पिछले एक हक्ते से मुझे एसा ही लग रहा है लेकि मुझे एसा नहीं लग रहा है क्यों सर सर अभीजी सर ने विलकुल सही पता लगाया सर इम्मिग्रेशन रिकोर्ड से उस मारे हुए आदमी का चैरा मैच कर रहा है सर गुड मेला है सर सचीन यह तो बिलकुल सुमिझ जैसे दिखता है इसका नाम ब्रेंडन है उम्र पैतालिस साल और दो मेने पहले यूके से आया था सर मतलब आते ही मौत हो गई उसकी सर इसका नाम तो अंग्रेज हो जैसे है बड़ लगता है इंडियन है इस ब्रेंडन का गर का पता पून नमर कुछ है हाँ सर अशी पुर्वी इस नमर पर फोन करो गर काई फोन नमर हो गाई उसके माताविता से बात करो मुझर सावदानी से शायद उन बेचार को पता भी नहीं होगा ब्रेंडन के साथ क्या हुआ है हम और देखो बात्चीत में कुछ बता चलता है क्या इस ब्रेंडन के बारे में सर हाँ सर मैं C.I.D. छोड रहा हूँ अब और बरदास नहीं होता मैं पागल हो जाओगा क्यों रैसा क्या हो गया इस केस में बहुत कंशूजन है और सबसे बड़ी बात तो यह है कि वह आदमी अंग्रेज रिकला मेरा दीमान फट जाएगा सर मैं भी चुट्टी पे जा रहा हूँ सालू के साब कसाती अभी जाओ अभी जाओ इसी वक्त बोरिया भी सरा बांदो निकल जो सी आइडी से जाओ अब कुछ समय बिताओ अपने बीवी के साथ शायत कुछ अकल आजाएगी जाओ सर आपका राशी पल तो सही निकला नोकरी में बतलाओ मचलब आपका रेजिगनेशन इस्तीफा है सर पुर्वी बात हो गई हाँ सर एक और चोकाने वाली बात बता चलिए क्या सर यह ब्रेंडन सुमित का बेटा था ब्रेंडन सुमित का बेटा है वो कैसे उसकी पहले शादी से सुमित नामकी अंग्रेज औरत से 1970 में शादी किती पेटे को जन देते हुए वो औरत मर गई बीवी की मौत के बाद उसका दिल तूटिया और वो अपने इस बेटे को लेकर इंडिया वापस आना चाता था लेकिन उसकी बीवी के घरवालों ने बच्चे को आने नहीं थी इसलिए पच्चे को नाने नाने के पास छोड़कर वो इंडिया आ गया और इंडिया में आने के बाद उसने अर्चना से शादी की और अपने पिछली जिंदगी मिटा दी किसी को कुछ भी नहीं बताया और इसलिए पोच्चे की इस बेटे यहाँ पे बिंडिया आया आया पको क्यों सुमित की इस बीटे बेंडन के बारे में यहाँ पे यहां पे किसी यह कोई और ही चक्कर है सर, अब इस ब्रेंडन के खुनित हम कैसे पहंचेंगे शुरू से शुरू से शुरू करके सुरी सर, आपका मतलब क्या था? एर्पोर्ट से पंकरज, एर्पोर्ट से जैसे ब्रेंडन एर्पोर्ट पर उथरा पता लगाएंगी वो कहां गया, कैसे गया, किस से मिला? Sir, ये फुटेज एर्बोट के अराइवल गेट किये सर, जब ब्रेंडन इम्मिग्रेशन से भार निकल चुपा था Sir, ये रा ब्रेंड, ये है ये, क्या पला आप भी ब्रेंडन से मिल ले आ है? क्याप के वज़ से इसका चहरा ठीक से दिखने रहा है ज़र जूम करो इस पर? अज़र लगता है कि जान बुझकर ये आदमी अपना चहरा चुपा रहा है इस चाता निए कि उसका चहरा कैमरे पे काप्चिर हो आगे बढ़ो सर ये दोनों तो पारकिंग की तरफ गए इसका मतलब इस कैप वाले आदमे की काड़ी पारकिंग में है एक काम करो इन दोनों के भार निकलने से आदे घंटे तक जितनी भी गाड़ियां एरपोट के पारकिंग लॉट से बाहर निकलिये उन सब के डीटेल्स निकालो पता चल जाएगा इस कैप वाले की कौन सी गाड़ी है सर वादमी ब्रेंडन को जब एरपोट के पारकिंग में लेके गया उसके आदे घंटे बाद तक ये सारी गाड़ियां बाहर जा दे रहे हैं बस भी ठीक है एक एक को फोन करो और पता लगाओ किस पैसेंजर को इन्होंने एरपोट से पिक अप किया किसी को छोडने कहते हैं मेसिस नाचल कुमार ओके पूरवी ओके क्या किस को छोडने कहते है पीटर फ्रैंक अचा ये कौन सी पैट से है ओके मिस्टर डिसिल्वा ओके पूरवी अब बचाए सिर्फ एक नंबर ये वी एच 543259 और सिर्फ ये नंबर किसी मिस्टर अनिल के नाम पे है जो कि लोना वाला के पंगलो पे रेइस्टर्टर है लेकिन यांग भी फोन नहीं देखा रहा है फोन नहीं देखा अनिली पिक अप करने आया था ब्रेन्ड़न को एरपोर्ट पर सर करी इस आनिल नहीं तो ब्रेन्ड़न का कमन नहीं किया ओसकता है थूमी एक बात तो पक्की है इस अनिल्पा बच्ट कई कोई संबंध है ब्रेंडन के कुन के साथ सर कार की रेइस्टेशन के साफ से अनिल जी का गरी है काफी पैसे वाले लगता ही अनिल जी इतना बड़ा पंगला वो कार लेकिन इस अनिल जी को ब्रेंडन से क्या काम पड़ गया झाल मुझे तो लगता है कि इस बेंडन को इंडिया में कोई जानता है नहीं था तो यह अनिल एरपोर्ट की गयता है उनली में असके बाद यह ब्रेंडन गायप कहा होगी कोई दरोमाजा खोल के नहें रहा है जी, कौन है आप लोग और क्या चाहिए आपके मालिक अनिल जी से मिलना है कहा है वो नहीं है आप क्यों पूछ रहें सब देखें बेमतलब परशान मत करिये नहीं तो अभी पुलिस को फॉन कर देंगे हम लोग CID से हैं CID? हुँँ CID काज लोगे अब यह हमारे किसी काम का नहीं है लगता है अनिल जी उसी तरफ है जिस तरफ है भाग रहा है चलो देखते है है हट हट हुँँ हुँ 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 मालिक और नौकर एक साथ शराप भी रहे थे यहां पर हुँ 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 हम यह जानने आया है कि कुछ मैने पहले आप ब्रेंडन को एरपोर्ट से लेकर कहा गए थे एरपोर्ट ब्रेंडन मैं कुछ नहीं समझ पा यह क्या बला तुम हम यह कह रहे है कि ब्रेंडन को लेके आप एरपोर्ट से आये थे और यह हमने सेटीवी फूटेज में देखा है अलिल जी आपकी कार कौन सी है सच्चा ही तो यह है कि ना तो यह पंगला अपका है और नहीं वो कार अब सच बताओ मेरे नाम पर कर दिया सर मेरे कुछ भी दिया सर तो फिर किसका है मैं कैसे बूलू सर मेरी जान क्या ही जाएगी सर देखो तुम जिनतामत करो कुछ नहीं होगा तुम्हें रह 리 हमें वकार करने के लिए क्या बात है एक लोगोंने हमें हमें yaha क्यूं बुला है कुछ पता चला क्या हम नहीं था एक यहां काशनी है लुकशन आम हम आपको कीर देखो बना हूँ लूमbas लेकिन इस बात का पता हमें क्यों नहीं चला? क्योंकि आप लोगों से पहले कुछ और लोगों को पता चल गया उनने यह पता चल गया कि सुमिद जी अपनी पूरी जमीन को बच्चों के पार के लिए दान करना चाहते हैं पर यह बात उन्हें अच्छा नहीं लगा। उन्हेंने सुमी जी को रोखना चाहा। जब सुमी जी नहीं माने, तो उनका फून करती है। क्या?! जियां, सुमी जी का एक्सिडेंट कोई एक्सिडेंट नहीं था। इसकी प्लानिंग की थी उन लोगोंने। और उनलोग ने जमीन का एक छोटा सा हिस्सा आपके कॉनली को दिया और बाकी बिल्डर्स को बेज दिये वो मॉल जहां पे खड़ा है वो जमीन बिल्डर से मिले पैसे से आश कर रहे हैं वो लोग उनके पास देश वी देश में बहुत सारे घर हैं, बंगलो हैं तेर सारी गाड़ियां हैं और ये बात किसी को नहीं पता उनके दोस्तों और परिवार वालों को भी नहीं और सुमिजी का बेटा ब्रेंडन जब अपने परिवार वालों से बिलने इंडिया आया तो उसे भी मार दिया गया, क्यों? ये आमें मालूम नहीं और फिर बेटे की लाश को पिता के मूर्ती में चुपा दिया अब ये कैसे किया हैं? ये हम जानना चाहते हैं लेकिन वो कौन लोग है? यही हैं वो लोग सस तो ये है इसी कॉलोनी में रह रह रहे हैं दोके और खून से कमा हुए पैसो पर आयश कर रहा हैं लेकिन हम उन्हें जानते हैं अजये अजये आपको पीछाए जल्दी है कुछी नहीं मैं टूमे करता हicias का रिदार्या जुछő चर्वास करता हुआ कर दो लदा क्रता है क्रता हुआ क्रता है लाओ अरे अनन्द, अनन्द, समालना यार, अरे, अरे, क्या हो रहा है ये? कहा भाग रहे हो, हाँ? अरे सर, उतारी हम लोंगो को सर, मर जाएंगे हम, सर, नीचे उतारी है थे? सर, हमने तो तुम दोनों का नाम भी ने लिया था हम अगर तुम लों के लोनाओले वाले बंगले पे गये थे हम लोग नीचे उतारी है अरे, तुम लोग तो वैसे ही गिरे हुए आदमी हो, समिच जी और बेंडन का खोन किया तुम लोगों तुम लोगो मालूब पढ़ गया था कि तुमारे कर्दूर के बारे हमें पता चलिया सर, सर, नीचे उतारी है, प्लीज इसलिए क्लोनी वालों की जान को नमुक्सान पहुचा है हाँ, और अब उसका भगदड़ का सहरा लेके भाग रे थे हुम लोग सर उतारी हुमें, सर नीचे उतारी है, प्लीज प्लीज सर अजय के तुम मज्ड़ो नीचे उतारी ना जार सर लेकिन वे इस आपके दोसते थे, फिर आपने उनको क्यों मार दिया क्योंकि उनके लिए पैसा दूस्ती से जादा माने रखता है लेकिन ब्रेंडन को क्यों मारा? सर, एक्चुली हम उसे मारना नहीं चाहते थे हम उसे एरपोर्ट से सीधा हमारे खाली पड़े हुए फ्लैट पे लेके गए हमने सुचा था हम उसके बाप के मरने की जूटी कानिया सुना कर उसको यूके वापस बेज देंगे और उसने हमारी वो बाते सुन ली थी जिसमें हमने सुमित को मारने का जिक्र किया था इसके लिए उसको मारा सा लेकिन उसके लाश मुर्ती में को चुपाई? हम नहीं चाहते थे कि उसकी लाश किसी भी हालत पे सी आईडी को मिले अगर हम उसे जलाते दफनाते या किसी ताला जिल में उसकी लाश छोड़ देते तो एक नएक दिन तो लाश मिली जाती न फिर फिर तो हम पकड़े जाते इस दियाम ने उसकी लाश सुमित की मूर्ती के अंदर डाल दी थी ताकि कोई डूड ना सके अईसलिए तुम लोगों ने निशित को मार दिया उसके गड़ाउन से सुमित जी के पुतले का धाचा को चुरा लिया और नहीं मूर्ती बनाई यह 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 लेकिन तुम लोगों ने मूर्ती जब बदी तो कॉलोनी वालों को कैसे नहीं बता चला वो सर अब मजने एक दिन पूरे कॉलनी वालों को रात के खाने की दावद दी ती और अर हमने उनके खाने में निन की गोलीय डालती थी अच्छा जब सारी कॉलोनी सुग WordPress तो पुरानी मूर्ती के जगर नहीं मूर्ती रखते अगर उनी अपने कार से उस मूर्ति को ठोकर नहीं मारती तो इनके काले कानमों से परदा नहीं हटता लेकिन सच्चाई में एक ताकत होती है तो कभी चुपती नहीं चुर्म में भी वही कमजोरी होती है वो भी कभी चुपती नहीं इन्हें हमारे हवाले कर दीजिए, इन्हें सजा भाहम देंगे हाँ सर, इन्होंने हमें धोका दिया है, यह हमारे गुन्हेकार है अपने विए अरेस्ट कर दो तो हम तुम्हें सजा देने कहाक अगर हमारे हाथ में होता तो हम तुम्हें इनके हवाले कर देते हमारे हाथ बंदे हुआ हैं वजना नेकल पंकच लेज़ो इने पेटा आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने गुत्थी सुलजाए और छिपे हुए गुनेगारों को पकड़ लिया यह तो हमारा फर्स था लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि मौल की जमीन भी कॉलोनी को वापस मिल जाए आपके पती का जो सपना था पूरा हो कही रहेगा खुश रहो बेटा, खुश रहो